ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम, सबका स्वागत है दोस्तों। कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों कल 19 अप्रैल को चार फिल्में मैंने देखी थी, उनमें से दो और दो प्यार और L S D two, love sex और धोखा टू, इन दोनों का Review मैंने आ, कल ही अपलोड कर दिया था। उसके बाद शाम को मैंने देखी थी Appu, जिसके बारे में अभी हम चर्चा करने वाले हैं, और सबसे अंत में रात को मैंने सिविल वॉर देखी थी, उसका भी Review मैं थोड़ी देर में अपलोड करने वाला हूँ। तो Appu एक एनिमेटेड फिल्म है। वैसे एनिमेटेड फिल्में बहुत ही ज़्यादा कम या नगण्य ऐसी भारत में बनती है। काफ़ी लंबे समय के बाद में ये एनिमेटेड फिल्म आई है। है तो थ्री डी एनिमेशन इसमें, परंतु टू डी में इसे रिलीज़ किया गया है हिंदी में, और कुछ लिमिटेड स्क्रीन्स पर अंग्रेज़ी में भी आ, इसे रिलीज़ किया गया है। मैंने इसका हिंदी टू डी वर्जन देखा और एक लाइन में अगर मुझे अपना एक्सपीरियंस, अनुभव बताना हो तो बहुत ही ज़्यादा एम्बेरसिंग, शर्मनाक, लज्जित करने वाला अनुभव मैं कहूँगा। 2024 में आने के बाद अगर हम इस प्रकार का एनिमेशन बना रहे हैं और ऊपर से उसको रिलीज़ भी कर रहे हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा शर्मनाक है। मतलब इतना घटिया एनिमेशन, मतलब सच में अंदर से बहुत दुख हो रहा था कि हम 2024 में आकर इस प्रकार का एनिमेशन बना रहे हैं। ऐसा लग रहा था जैसे कोई छोटे बच्चों की वो बुक्स वगैरह होती है ना, उसमें से कुछ कैरेक्टर्स ऐसे उठा लिए हो और उनको ज़बरदस्ती मूव कराया जा रहा हो। स्क्रीन पर कुछ भी नहीं, बस दो कैरेक्टर्स है, वो ऐसे ऐसे धीरे धीरे मूव हो रहे हैं। ठीक है, बजट नहीं तो भाई थ्री डी मत बनाओ, टू डी एनिमेशन बनाओ ना। जापानीज एनिमे देख लो, टू डी में ही कितना बढ़िया किस प्रकार के विजुअल्स हमें देखने को मिलते हैं। और चलो विजुअल्स को भी साइड में रख दो, ठीक है, यही इसी प्रकार के विजुअल्स आपको देने थे, ठीक है, चलो यही विजुअल्स ले लेते हैं। कम से कम कहानी पर तो कुछ मेहनत हो, कैरेक्टर्स हो, उनमें इमोशंस हो, अलग अलग थीम्स को एक्सप्लोर किया गया हो। कहानी के नाम पर भी कुछ नहीं। कोई छोटे बच्चे को भी अगर कह देंगे तो वो भी इससे ज़्यादा बढ़िया कहानी इमेजिन कर सकता है। एक Appu नाम का कैरेक्टर है, उसके पिता को शिकारी उठा करके लेकर गए हैं और Appu को अभी अपने पिता को वापस लेकर के आना है, बस यही फिल्म की कहानी है। और ये हमेशा से एक्टिविज्म के मोड में क्यों रहना होता है भारत के फिल्म मेकर्स को, मुझे यही बात समझ में नहीं आती। हमेशा एक्टिविज्म, पर्यावरण बचाओ, प्राणी बचाओ, ये बचाओ, मतलब जैसे कि भविष्य के कुछ पेटा के वीगन एक्टिविस्ट बनाने हो, उस उद्देश्य से जैसे कि फिल्में बनाई जा रही हो, ऐसे ही लगता है। एक ऐसी जनरेशन जिनके आंखों में कोई भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट चुभे, कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो, कोई भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट हो, उसको देख करके बस वही, या पर्यावरण खतरे में है। कोई मेट्रो कार शेड प्रोजेक्ट बन रहा हो तो वहाँ पर भी प्ले कार्ड लेकर के खड़े हो जाएंगे, पर्यावरण बचाओ, ये वो, हमेशा कुछ ना कुछ ऐसे एक्टिविज्म मोड में। जिस अमेरिका में हंटिंग लीगल है, अमेरिका के सभी स्टेट्स में हंटिंग लीगल है, वहाँ पर भी इतनी सारी एनिमेटेड फिल्में बनती हैं, पर मैंने आज तक इस प्रकार की थीम की कोई फिल्म नहीं देखी।
भाई भारत में तो ऑलरेडी कितनी सारी वन्य संपदा, वन्य जीव हम देखते हैं, उनकी सुरक्षा की कितनी पूरी एक पूरी व्यवस्था है, सिस्टम है भारत में, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है, ऑफिसर्स है। पर हमें हमेशा एक्टिविज्म मोड में रहना है। जिस अमेरिका में, वेस्टर्न कंट्रीज़ में हंटिंग लिटरली लीगल है, हर एक विशिष्ट ऋतु में वहाँ पर हंटिंग की जाती है। कई सारे अमेरिकन कंटेंट में, फिल्मों में, वेब सीरीज़ में हम देखते हैं ऐसे कैरेक्टर्स जहाँ पर एक पिता अपने बेटे को या बेटी को लेकर के जा रहा है जंगल में हंटिंग सिखाने के लिए। वहाँ पर भी वो कभी इस प्रकार के एक्टिविज्म मोड में नहीं दिखते, जो लिटरली नेचर को कितना एक्सप्लॉइट करते हैं। जो बड़ा डेवलपमेंट डेवलप्ड कंट्रीज़ में हम देखते हैं ना, इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह, जिसको लेकर के भारत के ही लेफ्टिस्ट हमेशा बोलते रहेंगे कि भाई देखो देखो वहाँ पर वेस्टर्न कंट्रीज़ कितनी डेवलप्ड है, कैसा इंफ्रास्ट्रक्चर है, वाह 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 वाह। वो कितना नेचर को एक्सप्लॉइट करते हैं, क्या क्या वहाँ की क्या परिस्थिति, क्या हालात है, वो दिखेगा। भारत में कहीं पर कोई बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट हो, वहाँ पर भी कई सारे एनजीओज और और नक्सली वगैरह, वो आ, पूरा विषय अलग है वो। पर कहने का तात्पर्य ये कि हमेशा एक्टिविज्म मोड में क्यों रहना है? नॉर्मल फिल्में नहीं बना सकते क्या? अभी मैंने मेरी बेटी को द लायन किंग दिखाई, कार्स के जो दो तीन पार्ट है वो दिखाए, टॉय स्टोरी के तीन चार पार्ट दिखाए, कोको दिखाई। ये ऐसी फिल्में हैं जिनमें कितनी सारी अलग अलग थीम्स को एक्सप्लोर किया गया है, कितने इमोशंस है, कैरेक्टर्स में कितनी डेप्थ है। छोटे बच्चे भी अपने आंसू रोक नहीं पाते उन कैरेक्टर्स को, उन कहानी को, उन इमोशंस को देखने के बाद में। और बात विजुअल्स की है ही नहीं यहाँ पर। ये मत कहना कि भाई पैसे, पैसों की कहानी लिखने के लिए पैसे नहीं लगते भाई। ठीक है विजुअल्स, आप यही विजुअल्स दे दो जो इस फिल्म में थे, कम से कम कहानी, कैरेक्टर्स, अलग अलग थीम्स को एक्सप्लोर करो। हमेशा एक्टिविज्म मोड में ही रहना है। और ये जो ऐसे तथाकथित एक्टिविज्म हम देखते हैं, इसमें भी एक बहुत बड़ी हिपोक्रेसी जो मैंने देखी है। एक तरफ तो बड़ी वीगनिज्म की वगैरह बातें करेंगे, प्राणी बचाओ की बातें करेंगे, पर कभी शाकाहार को प्रमोट नहीं करेंगे। हाँ, वीगनिज्म के जो प्रोपेगेंडा है उसको वो प्रमोट करेंगे, डेयरी इंडस्ट्री को पूरा उनको ख़त्म करना है वगैरह जो कुछ भी है, इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, पर शाकाहार की कभी बातें नहीं करेंगे। हाँ, जब मांसाहार के विरोध की बात आएगी तो वहाँ पर तुरंत वो इंडिविजुअल चॉइस हो जाती है, <laughs> उस पर कभी कमेंट नहीं करेंगे, उस पर बात नहीं करेंगे। चलिए, ये पूरा अलग विषय है, पर ये सब जब मैं देखता हूँ ना तो सच में आदमी अंदर से फ्रस्ट्रेट हो जाता है कि यार कुछ भी अलग सूझता ही नहीं क्या। बाकी Appu की ओवरऑल कहानी या कैरेक्टर्स के बारे में बताऊँ तो तीन मुख्य पात्र है यहाँ पर। Appu है, आ, उसको रास्ते में एक टाइगर नाम का कुत्ता मिलता है और एक नीना नाम की बच्ची है, वो ये दोनों Appu की मदद करते हैं आ, उनके पिता को बचाने के लिए। <clears throat> ये शिकारी है और वो शिकारी कई सारे लोगों को ऐसे हाथियों को पकड़ पकड़ कर उन्हें सप्लाई करता है। कुछ विदेशी डीलर्स भी है उसके पास आते हैं, आ, एक चाइनीज़ डीलर शायद आते हुए दिखाया है, और उसके साथ में ही मंदिरों में भी प्राणियों को पर अत्याचार होता है, ये उन्होंने दिखाया कि ये शिकारी हाथियों को पकड़ते हैं और मंदिरों को सप्लाई करते हैं, तो मंदिरों में कैसे उनको बंदी बना करके रख जा, रखा जाता है, ये भी एक सीन में उन्होंने दिखाया है। मतलब मंदिरों को बीच में लाने की क्या आवश्यकता थी इसमें? मतलब वो शिकारियों के साथ में मंदिरों को जोड़ करके दिखाना, मंदिरों की व्यवस्था, वहाँ पर हाथियों की कितनी सुंदर की व्यवस्था रखी जाती है, सब हम बातें देखते हैं, पर ज़बरदस्ती मंदिरों को भी उन्होंने बीच में लेकर के आए हैं। कुल मिलाकर भाई छोटे बच्चों की फिल्म है, कुछ अलग-अलग थीम्स को एक्सप्लोर करो। हमेशा से वही वन खतरे में, पर्यावरण बचाओ, ये एक्टिविज्म मोड से कम से कम बाहर निकलो। यही हमेशा थिएटर में जाओ तो यही डर लगा रहता है कि पता नहीं अब कौन सा एक्टिविज्म में देखने के लिए जा रहा हूँ। और बाकी डायलॉग्स वगैरह वो इतने डम थे, इतने मूर्खतापूर्ण थे, इतने इडियोटिक, मतलब लहान छोटे बच्चे भी देख करके उनको फ्रस्ट्रेट हो जाए, परेशान हो जाए, इस प्रकार के वो डायलॉग्स बोल रहे थे। क्या मतलब कुछ भी बहुत ही ज़्यादा एम्बेरेसिंग, शर्मनाक, लज्जित करने वाला ऐसा अनुभव मैं कहूँगा। मैं Appu को दूंगा zero out of ten stars. मुझे कम से कम इस पूरी फिल्म में कोई एक सिंगल बात भी ऐसी नहीं लगी जिसे मैं अप्रिशिएट करूँ या उसकी प्रशंसा करूँ या जिसने मुझे थोड़ा सा भी कुछ अच्छा एक्सपीरियंस दिया हो, वन परसेंट भी मुझे कम से कम ऐसा नहीं लगा भाई। बाकी पेरेंटल गाइडेंस की कोई आवश्यकता नहीं है, बच्चों को सामने रखकर ही उन्होंने ये फिल्म बनाई है। बाकी आप में से अगर कुछ मित्रों ने इसे देखा हो तो आपका अनुभव कैसा रहा मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।